Hello friends, welcome back to one more new vlog. तो आज का हमारा वीडियो है वन डे रोड ट्रिप के लिए बैग पैकिंग। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ खास टिप्स एंड ट्रिक्स। सबसे पहला स्टेप होता है लिस्ट बनाना। अकॉर्डिंग टू मौसम, आपका ओकेजन क्या है, आप कितने दिनों के लिए ट्रैवल कर रहे हैं, उसके हिसाब से आपकी जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं उसका आप पहले लिस्ट बना लीजिए। लिस्ट को बनाना भी इसलिए ज़रूरी है ताकि आपकी कोई इम्पोर्टेंट चीज़ पीछे छूट ना जाए। सामान को बैग में डालने के अलावा आप उसे एक जगह इकट्ठा करके रखो ताकि जो भी सामान आपको लिस्ट ज़रूरी है वो आप नीचे रख सको और जो सामान और जो भी चीज़ आपको पहले चाहिए होगी उसको आप ऊपर रख सको, जैसे कि towel, bedsheets, night wears etcetera etcetera. तो चलिए फटाफट से बैग पैकिंग करना स्टार्ट कर लेते हैं।
अब आप लोग ये मत कहना कि दो लोगों की पैकिंग वो भी सिर्फ एक दिन के लिए और इतना बड़ा बैग। तो मैं आपको बता दूँ कि मेरे पास आ, सबसे छोटा मतलब यही बैग है और इससे छोटा और बैग नहीं है, तो इसीलिए मैंने इसी को उठा लिया। तो सबसे पहले मैंने इसमें डाला है एक नेप्थलीन बॉल, उसके बाद दो प्लास्टिक के बैग रखे हैं। प्लास्टिक बैग्स यूज्ड क्लोथ्स के लिए है। तो सबसे पहले मैंने इसमें रखा है मेरा कुर्ता सेट, कुर्ता पैंट और दुपट्टा का सेट। उसके बाद मैंने इसमें एक और एक्स्ट्रा का कुर्ता सेट रखा है इमरजेंसी के लिए। नेक्स्ट है मेरे हस्बैंड के दो टी शर्ट्स और एक जीन्स। जब कभी भी आप पैकिंग करते हो तब एक्स्ट्रा के क्लोथ्स रखना बहुत ज़रूरी है, क्या पता कब कौन सी ज़रूरत आ पड़े। उसके बाद मैं यहाँ पे रख रही हूँ हमारे नाइट वेयर्स। जब कभी भी हम लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं तो टायर्डनेस तो हो ही जाती है और उसके लिए हमें चाहिए होती है रात को एक कम्फी स्लीप और उसके लिए comfortable sleeping clothes are must. माना कि आजकल होटल रूम्स में ब्लैंकेट, टावल, सोप्स ये सब अवेलेबल रहता है, लेकिन अपनी खुद की चीज़ें साथ लेने में प्रॉब्लम ही क्या है, इसीलिए मैंने इन सब चीज़ों को अपने साथ कैरी कर लिया है। और उसके बाद मैंने इसमें रख लिए हैं हमारे इनर वेयर्स। और उसके बाद बारी है मेरी कॉस्मेटिक्स या फिर कह लो मेकअप प्रोडक्ट्स की। तो ये है मेरा फेवरेट पिंक पाउच। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ मेरा मामा अर्थ का उपटन फेस वॉश। नेक्स्ट है ट्रेसेमे का शैम्पू, जो कि मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ, ये तो मेरे हस्बैंड के लिए है।
आप बाहर ट्रैवल कर रहे हो तो पॉसिबली आप पब्लिक वॉशरूम भी ज़रूर यूज़ करेंगे। तो अपना हाइजीन मेंटेन रखने के लिए एक क्लीन एंड ड्राई का वॉश। अब बारी है मॉइस्चराइज़र्स की। वैसे तो मैं ग्लैनमार्क का max rich body moisturiser use करती हूँ। फ़िलहाल मेरे पास उसका बड़ा बॉटल था तो इसके लिए मैंने वैसलीन का छोटा पैक ले लिया और रात के लिए निविया का फेस मॉइस्चराइज़र। नेक्स्ट है जॉनसन का बेबी लोशन और पॉन्स पिंक पाउडर। ये दो ही चीज़ें हैं जो मैं मेकअप के तौर पे इस्तेमाल करती हूँ। नेक्स्ट है हेयर कोम और मेरा मेकअप रिमूवल जो कि मैं लिपस्टिक रिमूव करने के लिए यूज़ करती हूँ। और उसके बाद मेरा सिंदूर, इनसाइड लिपस्टिक और मेबलिन का काजल। नेक्स्ट है मेरे इयररिंग्स जो कि मुझे नेक्स्ट डे के लिए चाहिए थे। फिर उसके बाद मेरी बिंदी और एक एक्स्ट्रा का hair clip. And the pouch is ready. तो चलो इसको भी बैग में पैक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कैरी की है कॉमन की कुछ मेडिसिन्स जो कि है फीवर और कोल्ड के लिए है। उसके बाद मैं यहाँ पे रखूँगी मोबाइल चार्जर और एक्स्ट्रा के दो मास्क। एक सेपरेट पाउच में मैंने यहाँ पे पैक किया है दो टूथब्रश, एक टूथपेस्ट और एक बॉडी सोप। जैसा कि मैंने आपको बताया कि होटल रूम्स में ये सब अवेलेबल होते हैं, फिर भी मैं अपना खुद का कैरी ज़रूर करती हूँ। ये सब पैकिंग हो गई हमारी क्लोथ्स या फिर कह लो मेकअप प्रोडक्ट्स या फिर टॉयलेटरी प्रोडक्ट्स की। और उसके बाद जो चीज़ें मैं ट्रैवलिंग में कंपलसरी कैरी करती हूँ, चाहे वो ट्रैवलिंग एक दिन का हो या फिर आठ दिन का। सबसे पहले है पानी। पानी मैं घर से ही कैरी करती हूँ। मैं बाहर का पानी बिल्कुल भी नहीं खरीदती क्योंकि मुझे बाहर का पानी सूट भी नहीं होता है। नेक्स्ट है स्नैक्स। थोड़ा बहुत तो स्नैक्स हम घर से कैरी कर ही सकते हैं, बाकी अगर कुछ ज़रूरत पड़ी तो बाहर से भी ले सकते हैं, उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा two days and one night road trip के लिए बैग पैकिंग व्लॉग। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.